Welcome again. दिसंबर 2019 में वर्ल्ड वाइड कोविड-19 आउटब्रेक हुआ, एक वर्स्ट सिचुएशन क्रिएट हुई। इंडिया के अंदर ट्वेंटी सेकेंड ऑफ मार्च 2020 में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने जनता कर्फ्यू के लिए रिक्वेस्ट किया। जनता कर्फ्यू सक्सेसफुल रहा और फिर सीक्वेंस में कंट्री के अंदर लॉकडाउन इंपोज कर दिया गया और ये लॉकडाउन फेज वाइज मैनर में था। उसके बाद अनलॉक स्टार्ट हुआ, अनलॉक वन, अनलॉक टू, इस तरीके से अनलॉक की सिचुएशन जाते जाते पूरी तरीके से लॉकडाउन खत्म हो गया। जो करंट पोजीशन है वो ये है कि जब से कंट्री के अंदर लॉकडाउन इंपोज हुआ था, कंट्री एक वर्स्ट इकोनॉमिक क्राइसिस को फेस कर रही थी और ये वर्स्ट इकोनॉमिक क्राइसिस गवर्नमेंट पहले ही एज्यूम कर चुकी थी कि भाई मार्च में ही ये एजम्पशन लगाए जा चुके थे कि इस साल जो हमारी इकोनॉमी होने वाली है उसमें जीडीपी ग्रोथ रेट बहुत ज़्यादा डिक्लाइनिंग फेज में होगा। जीडीपी ग्रोथ रेट डिक्लाइन हुआ, पहले जो न्यूज़ आई थी उसके अकॉर्डिंग जीडीपी 23% डिक्लाइन हुआ। उसके बाद की जो सिचुएशन है वो सभी के सामने है। नेक्स्ट ईयर का प्रोजेक्शन ये है कि जीडीपी इंप्रूव होगा, लेकिन जितना लॉस इस साल कोविड-19 पेंडेमिक की वजह से हुआ है, ये लॉस रिकवर करने में कई साल लग जाएंगे। अब इसी सिचुएशन को समझते हुए जब ट्वेंटी सेकेंड ऑफ मार्च 2020 में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने ये अपील की थी कि जनता कर्फ्यू इंपोज किया जाए, उसके बाद लॉकडाउन को इंपोज किया गया, एक कर्फ्यू की सिचुएशन रही, तब गवर्नमेंट ने, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने पब्लिक से ये भी अपील की थी कि कुछ डोनेशन पब्लिक के लिए किया जाए, यानी कि सोसाइटी के लिए, आपके घर के जो सर्वेंट्स हैं उनके लिए, आपकी कंपनी में जो जॉब करने वाले लोग हैं उनके लिए आप एक सॉफ्ट स्टैंड रख करके उनकी सैलरी ना रोकें, डोनेशन करते रहें, जितना सपोर्ट कर सकते हो उतने ज़्यादा सपोर्ट करें। इसी सीक्वेंस में प्रेसिडेंट ने दो ऑर्डिनेंस प्रोमलगेट किए, दो ऑर्डिनेंस जारी किए गए। ये दो ऑर्डिनेंस एमपीज यानी कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, जो मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट हैं उनके लिए, दूसरा मिनिस्टर्स के लिए, सेंट्रल मिनिस्टर्स के लिए, उनकी सैलरी और अलाउंसेस, पेंशन्स, इनको रिड्यूस करने के लिए दो ऑर्डिनेंस प्रेसिडेंट ने प्रोमलगेट किए। फर्स्ट जो ऑर्डिनेंस था वो था salary allowances and pension of members of parliament amendment ordinance 2020। Second ordinance था the salaries and allowances of ministers amendment ordinance 2020। ध्यान से समझिएगा, दो ऑर्डिनेंसेस प्रेसिडेंट ने प्रोमलगेट किए। First ordinance members of parliament की सैलरी से रिलेटेड था, उनकी सैलरी, अलाउंसेस, पेंशन, किसके? मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट के। सेकंड जो ऑर्डिनेंस था वो था सैलरीज, अलाउंसेस ऑफ मिनिस्टर्स, यानी कि मिनिस्टर्स और मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट, इन दोनों की सैलरी और अलाउंसेस को रिड्यूस करने की बात थी और इसके लिए दो सेपरेट ऑर्डिनेंस प्रोमलगेट किए गए। अब बात करते हैं फर्स्ट ऑर्डिनेंस की। फर्स्ट ऑर्डिनेंस है salary, allowances and pension of members of parliament amendment ordinance 2020। ये ऑर्डिनेंस 7 अप्रैल 2020 में प्रोमलगेट किया गया। ऑर्डिनेंस प्रोमलगेशन की पावर प्रेसिडेंट के पास होती है, हालांकि ये power president council of ministers headed by prime minister की एड एंड एडवाइस पर एक्सरसाइज करते हैं। तो प्रेसिडेंट ने 7 अप्रैल 2020 में ये ऑर्डिनेंस प्रोमलगेट कर दिया। अब अगर हम बात करें कि इस ऑर्डिनेंस के क्या ऑब्जेक्टिव्स थे, तो इस ऑर्डिनेंस का फर्स्ट ऑब्जेक्टिव क्या था? Salary, allowances and pension of members of parliament act 1954 को अमेंड करना। पार्लियामेंट के मेंबर्स की सैलरी, उनके अलाउंसेस और उनकी पेंशन किस एक्ट के थ्रू डिसाइड होती हैं? वो एक्ट है salary allowances and pension of members of parliament act 1954। इस 1954 एक्ट के थ्रू मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट की सैलरी और अलाउंसेस डिसाइड होते हैं। इस एक्ट के अंदर अमेंडमेंट करना इस ऑर्डिनेंस का ऑब्जेक्टिव था और अमेंडमेंट करके एमपीज की बेसिक सैलरी को 30% रिड्यूस कर दिया गया। अमेंडमेंट करके एमपीज की बेसिक सैलरी को 30% रिड्यूस कर दिया गया। अब ये रिडक्शन क्यों किया गया? क्योंकि जैसा कि मैंने भी बताया था कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने सभी से अपील की थी कि वो कुछ ना कुछ डोनेशन करते रहें, अपने जो सर्वेंट्स हैं उनको सपोर्ट करें, जो लोग पुअर हैं, नेबर हैं, कोई भी ऐसा सिटीजन, कोई भी ऐसा आपका फेलो सिटीजन जिसको कोई नीड है, उसकी नीड को आप फुलफिल करें। तो सेम रेस्पॉन्सिबिलिटी हमारे एमपीज के ऊपर भी आती है और उन एमपीज की सैलरी को रिड्यूस करने के लिए ही ये ऑर्डिनेंस लाया गया था। अब यहां हम एक बात और समझ लेते हैं, वो ये है कि पार्लियामेंट हमेशा एक बेसिक लॉ बना करके देता है। पार्लियामेंट क्या करता है? एक बेसिक लॉ बनाता है।
पार्लियामेंट क्या करेगा? एक लॉ बनाएगा और ये लॉ स्केलेटन फॉर्म में होगा और एक ढांचा होगा और ये कुछ पावर्स, कुछ पावर्स किसको देगा? गवर्नमेंट को देगा। किसको देगा? गवर्नमेंट को। और गवर्नमेंट सिचुएशन के according time to time rules बनाती रहेगी। सेम केस इस 1954 एक्ट के साथ भी है, जो कि पार्लियामेंट के मेंबर्स की सैलरी, पेंशन और अलाउंसेस को रेगुलेट करता है। तो गवर्नमेंट क्या करती है? Time to time rules notify करती है। क्या करती है? Time to time rules notify करती है। ये रूल्स किस एक्ट के अंदर नोटिफाई हो रहे हैं? 1954 वाले एक्ट के अंदर नोटिफाई हो रहे हैं। तो इन रूल्स को भी अमेंड करके गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एमपीज के अलाउंसेस को एक साल के लिए रिड्यूस कर दिया। अब वो कौन-कौन से अलाउंसेस थे? ये अलाउंसेस हैं कॉन्स्टिट्यूएंसी अलाउंसेस और ऑफिस एक्सपेंसेस अलाउंसेस। कौन-कौन से अलाउंसेस हैं? कॉन्स्टिट्यूएंसी अलाउंसेस और ऑफिस एक्सपेंसेस अलाउंसेस। इन अलाउंसेस को रिड्यूस कर दिया गया है। कितने साल के लिए? एक साल के लिए इनको रिड्यूस कर दिया गया है। आगे बढ़ते हैं। अब सेकंड ऑर्डिनेंस क्या था? सेकंड ऑर्डिनेंस था salaries and allowances of ministers. तो पहला ऑर्डिनेंस तो डील कर रहा था मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट के साथ। किसके साथ डील कर रहा था? मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट के साथ। ये ऑर्डिनेंस डील कर रहा है मिनिस्टर्स के साथ। किसके साथ डील कर रहा है? मिनिस्टर्स के साथ। ये ऑर्डिनेंस कब प्रोमिलगेट किया गया? नाइन्थ ऑफ अप्रैल 2020। और प्रोमिलगेशन किसने किया? प्रेसिडेंट ने किया। किसकी एड एंड एडवाइस पर किया? Council of ministers headed by prime minister. तो इस एक्ट के थ्रू क्या किया गया होगा? मिनिस्टर्स की जो अलाउंसेस हैं, मिनिस्टर्स की जो सैलरी है, उसको रिड्यूस किया गया है। ऑब्जेक्टिव्स देखते हैं इसके क्या हैं एक्ट के। अब जो मिनिस्टर्स हैं इनकी सैलरी और अलाउंसेस कौन से एक्ट से डिसाइड होती है, सबसे पहले समझ लेते हैं। वो एक्ट है salaries and allowances of ministers act 1952। Act कौन सा है? Salaries and allowances of ministers act 1952। इस एक्ट के अंदर अमेंडमेंट करने का इस ऑर्डिनेंस के थ्रू प्रपोजल दिया गया। यानी कि इस ऑर्डिनेंस का जो ऑब्जेक्टिव था वो था to amend the salaries and allowances of ministers act 1952।
साथ साथ जो समचुरी अलाउंस मिलता है, समचुरी अलाउंस मिलता है किसको मिलता है? मिनिस्टर्स को। इसको कितना परसेंट रिड्यूस कर दिया गया? थर्टी परसेंट। कितना रिड्यूस कर दिया गया? थर्टी परसेंट। आगे बढ़ते हैं, ये जो चेंजेस किए गए हैं ये चेंजेस रहेंगे वन ईयर के लिए एप्लीकेबल। कितने टाइम ड्यूरेशन के लिए एप्लीकेबल होंगे? वन ईयर। और इफेक्टिव कब से हैं? इफेक्टिव हैं फर्स्ट अप्रैल 2020 से। यानी कि एमपीज की, मिनिस्टर्स की सैलरी अलाउंसेज जो रिड्यूस किए गए हैं कितने टाइम ड्यूरेशन के लिए किए गए हैं? वन ईयर के लिए किए गए हैं। इफेक्टिव कब से रहेंगे? अप्रैल फर्स्ट 2020 से इफेक्टिव रहेंगे। अब बात आती है कि ये सैलरी रिड्यूस करने के पीछे रीजंस क्या थे। इसका जो मेन रीजन है वो ये है कि सेंट्रल गवर्नमेंट की फाइनेंशियल रिसोर्सेज को सप्लीमेंट करना। Reason was to supplement the financial resources of the centre to fight with the COVID nineteen pandemic. तो कोविड नाइनटीन पेंडेमिक के लिए जो फाइनेंशियल रिसोर्सेज रिक्वायर्ड हैं उन फाइनेंशियल रिसोर्सेज को सप्लीमेंट कर किया जा रहा है। किसके थ्रू किया जा रहा है? सैलरीज के अंदर रिडक्शन करके। जो अमाउंट बचेगा वो कोविड नाइनटीन पेंडेमिक के लिए जो फाइनेंशियल रिसोर्सेज रिक्वायर्ड हैं उसमें हेल्प करेगा। अब अगर बात करें पार्लियामेंट के जो मेंबर्स हैं उनकी सैलरी डिसाइड होती कैसे है? कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर आर्टिकल 106, कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर आर्टिकल 106 में ये प्रोविजन दिया गया है कि भाई सैलरी कैसे डिसाइड होगी। आर्टिकल 106 डील करता है salaries and allowances of the members. तो salary and allowances of the members of the parliament is decided by the parliament, is decided by the parliament, and parliament decides the salary, pension and allowances of the members of the parliament by enacting a law, by enacting a law. Parliament by enacting a law decides the salary, allowances and pensions of members of parliament. तो लोकसभा के मेंबर हों, राज्यसभा के मेंबर हों, पार्लियामेंट लॉ बनाएगा और उनकी सैलरी डिसाइड कर देगा। ये किसके अंदर दिया है? आर्टिकल 106। तो अगर हम यहां प्रैक्टिकली देखें तो एक्चुअल में हो क्या रहा है, एमपीज के पास खुद ये पावर है कि वो अपनी सैलरी डिसाइड कर सकते हैं। एमपीज have the power to decide their salary. क्यों ऐसा हम क्यों कह रहे हैं? क्योंकि मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट, लोकसभा, राज्यसभा, ये यहां के मेंबर, ये यहां के मेंबर, और ये मेंबर्स ही खुद लॉ बना करके डिसाइड करेंगे कि इनकी सैलरी क्या होगी। तो there is a clear cut case of conflict of interest. तो यहां क्लियरली एक केस विजिबल होता है और वो केस किस चीज का है? कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट। यानी कि एमपीज चाहें तो मन मर्जी अपनी कोई भी सैलरी कर सकते हैं, एमपीज चाहें तो मन मर्जी अपनी कोई भी सैलरी कर सकते हैं। तो ये जो इशू था इसको रिजोल्व करने का कोशिश किया गया। तो 2018 तक पार्लियामेंट पीरियोडिकली लॉ बना करके एमपीज की सैलरी डिसाइड करता रहा। ठीक है, 2018 तक एमपीज की सैलरी कैसे होती रही decide? Periodically parliament law making करता रहा और सैलरी डिसाइड होती रही। 2018 में 2018 में फाइनेंस एक्ट के थ्रू फाइनेंस एक्ट के थ्रू पार्लियामेंट ने लॉ अमेंड करके एमपीज की सैलरी के लिए प्रोविजन चेंज किया। और चेंज क्या किया कि सैलरी, अलाउंस, पेंशन ये हर पांच साल में इंक्रीज किया जाएगा। एवरी फाइव इयर्स, पांच सालों के बाद ये सैलरी, डेली अलाउंसेस और पेंशन एमपीज की ये इंक्रीज होगी। और इंक्रीज होने का बेस क्या बनेगा? इंक्रीज होने का बेस क्या बनेगा? बेस बनेगा कॉस्ट इन्फ्लेशन इंडेक्स। बेस क्या बनेगा? Cost inflation index. और ये कॉस्ट इन्फ्लेशन इंडेक्स कहां प्रोवाइड किया जाएगा? इनकम टैक्स एक्ट 1961 में। कहां प्रोवाइड होगा? इनकम टैक्स एक्ट 1961। दोबारा ध्यान से समझो, 2018 में ये चेंज किया गया क्योंकि एमपीज खुद ही अपनी सैलरी डिसाइड कर रहे थे, parliament time to time law pass करता था और एमपीज की सैलरी डिसाइड हो जाती थी। 2018 में चेंज किया गया गया कि फाइनेंस एक्ट के थ्रू ये अमेंडमेंट कर दिया गया कि सैलरी, डेली अलाउंसेज और पेंशन जो है एमपी की, ये हर पांच साल में डिसाइड होंगी। बेस क्या बनेगा इसका? बेस बनेगा कॉस्ट इन्फ्लेशन इंडेक्स। और ये कहां मिलेगा? कॉस्ट इन्फ्लेशन इंडेक्स कहां प्रोवाइड किया गया है? इनकम टैक्स एक्ट 1961 के अंदर। कहां मिलेगा? इनकम टैक्स एक्ट 1961 के अंदर।
अब यहां हम एक बात और समझ लेते हैं, वो ये है कि 1985 में पार्लियामेंट ने लॉ इनेक्ट करके सेंट्रल गवर्नमेंट को कुछ पावर्स डेलीगेट कर दी थी। 1985 में पार्लियामेंट ने लॉ इनेक्ट करके कुछ पावर्स सेंट्रल गवर्नमेंट को डेलीगेट कर दी थी। ये पावर्स क्या थी कि central government can set and revise certain allowances of MPs. Central government can set and revise certain allowances of MPs, constituency allowances, office allowances, housing allowances. ये कौन डिसाइड कर सकता है, कौन सेट कर सकता है? सेंट्रल गवर्नमेंट सेट कर सकती है। ठीक है, अब हम ये देखेंगे कि इंडिया के अंदर हमने देखा इन्फ्लेशन के बेस पर, किस बेसिस पर? इन्फ्लेशन बेस पर सैलरी डिसाइड करने का प्रोविजन कर दिया गया है। एमपीज की सैलरी किस बेस पर डिसाइड होगी? इन्फ्लेशन के बेस पर डिसाइड होगी। अब इन्फ्लेशन बेस पर डिसाइड करने का क्राइटेरिया और किस किस कंट्री में है? एक तो इंडिया में आ गया, एक कहां पर अवेलेबल है? कनाडा में अवेलेबल है। इंडिया के अंदर ये एवरी फाइव इयर्स में डिसाइड होगा और बेस इसका क्या बनेगा? कॉस्ट इन्फ्लेशन इंडेक्स। क्या बनेगा? Cost inflation index. अगर हम कनाडा की बात करें तो ये एनुअली एडजस्ट होगा। कैसे एडजस्ट होगा? एनुअली। और इसका बेस क्या बनेगा? एवरेज कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स। और इसका बेस क्या बनेगा? Average consumer price index of the previous year. पिछले साल का जो भी एवरेज कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स रहा है उस कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के बेस पर कनाडा में एनुअली एमपीज की सैलरी एडजस्ट होती रहेगी। अब हमने ये देख लिया कि इन्फ्लेशन बेस पर एक तो इंडिया में डिसाइड हो रहा है और एक कनाडा में डिसाइड हो रहा है। अगर हम बात करें उन कंट्रीज की जहां इंडिपेंडेंट अथॉरिटी ये डिसाइड करती है कि एमपीज की सैलरी क्या होगी, तो ये एक तो मिलेगा हमें यूनाइटेड किंगडम में और एक मिलता है ऑस्ट्रेलिया में। कहां कहां मिलेगा? यूनाइटेड किंगडम और ऑस्ट्रेलिया। यूनाइटेड किंगडम के अंदर उस इंडिपेंडेंट अथॉरिटी के अंदर एक तो फॉर्मर एमपी होता है, फॉर्मर जज, ऑडिटर, ठीक है, कौन कौन होगा दोबारा ध्यान समझना। एक इंडिपेंडेंट अथॉरिटी होगी, उस इंडिपेंडेंट अथॉरिटी के थ्रू एमपीज की सैलरी डिसाइड होगी। यूनाइटेड किंगडम के अंदर उस अथॉरिटी में कौन कौन मेंबर होंगे? एमपी, फॉर्मर एमपी, फॉर्मर जज और ऑडिटर, ठीक है।
अब ये जो सैलरी रिवाइज होगी ये एनुअली होगी। कैसे रिवाइज होगी? एनुअली होगी। और इसका बेस क्या रहेगा? एवरेज पब्लिक सेक्टर अर्निंग्स। किससे कंपेयर करेंगे? पब्लिक सेक्टर अर्निंग से कंपेयर करके इनकी सैलरी डिसाइड कर दी जाएगी। अब बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया की। ऑस्ट्रेलिया के अंदर जो एक इंडिपेंडेंट अथॉरिटी है उसमें कौन-कौन होंगे? एक्सपर्ट्स होंगे। किस फील्ड में एक्सपर्ट? गवर्नमेंट में, इकोनॉमिक्स में, लॉ में, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, ठीक है। और सैलरी जो रिवाइज होगी वो एनुअली होगी। दोबारा ध्यान से समझना, ऑस्ट्रेलिया के अंदर जो इंडिपेंडेंट अथॉरिटी है उसके अंदर एक्सपर्ट्स होंगे। वो एक्सपर्ट्स किस किस फील्ड में होंगे? गवर्नमेंट में, इकोनॉमिक्स में, लॉ में, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में। और सैलरी कैसे रिवाइज होगी? एनुअली। कैसे रिवाइज होगी? एनुअली रिवाइज होगी, ठीक है। इसके अलावा न्यूजीलैंड के अंदर भी इंडिपेंडेंट अथॉरिटी ही ये डिसाइड करती है कि एमपीज की सैलरी क्या होगी। अगर हम बात करें उन कंट्रीज की जहां सैलरी सिविल सर्वेंट्स के पे स्केल के अकॉर्डिंग होती है, तो वो कंट्री है फ्रांस। वो कंट्री कौन सी है? फ्रांस। अब हम बात करते हैं ये जो रिडक्शन किया गया है एमपीज की सैलरी में, इससे बेनिफिट क्या होगा। ये अराउंड 54 करोड़, 54 करोड़ इतना सेविंग करके देगा। अगर हम इस अमाउंट को देखें तो ये बहुत ही स्मॉल अमाउंट है जितना अमाउंट इस पेंडेमिक से फाइट करने में लगेगा, क्योंकि केवल हमने पेंडेमिक से फाइट नहीं करना है, इसके कारण जो इकोनॉमिक क्राइसिस आए हैं उससे भी फाइट करना है। तो अगर हम इसको सेंट्रल गवर्नमेंट के थ्रू अनाउंस्ड 20 लाख करोड़ के पैकेज से कंपेयर करें, सेंट्रल गवर्नमेंट के थ्रू अनाउंस्ड 20 लाख करोड़ के पैकेज से कंपेयर करें, तो उसके कंपैरिजन में ये 0.001% से भी कम है। ध्यान से समझना, इंडिया जिस तरीके का फाइनेंशियल क्राइसिस इस समय फेस कर रहा है, सेंट्रल गवर्नमेंट ने उस क्राइसिस से बाहर आने के लिए एक रुपीज 20 लाख करोड़ का पैकेज अनाउंस किया था। उस पैकेज से अगर हम इस 54 करोड़ की सेविंग को कंपेयर करें तो ये 0.001% से भी कम है। तो अब चैलेंज ये है कि भाई ये जो रिडक्शन है क्या ये कुछ बेनिफिट देगा या इस तरीके के रिडक्शन होने चाहिए?
तो इसका आंसर ये है कि ये एक टाइप का सिंबॉलिक रिडक्शन है। जो मेरा अपना ओपिनियन है, इस 54 करोड़ से कोई खास बेनिफिट तो नहीं होगा, लेकिन ये एक टाइप का सिंबॉलिक रिडक्शन है जो नेसेसरी है, रिक्वायर्ड है, कंट्री के अंदर एक पॉजिटिव मैसेज देता है। अब अगर हम बात करते हैं UPSC Civil Services Examination के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो प्रीलिम्स और मेंस दोनों के ही पॉइंट ऑफ व्यू से बात करते हैं। प्रीलिम्स के अंदर यहां से जो क्वेश्चन बनेगा वो बनेगा legislative power of the president. क्या बनेगा? Legislative power of the president, article 123, यानी कि प्रेसिडेंट की ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर, इसके बारे में पूछा जा सकता है। अगर हम मेंस एग्जामिनेशन की बात करें तो वहां एक जो कॉमन क्वेश्चन बनता है वो ये है कि प्रेसिडेंट की जो ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर है क्या उसका मिसयूज हो रहा है। दूसरा, अगर हम यहां इस सैलरी के रिडक्शन से लेकर के बात करें तो ये भी एक क्वेश्चन बन सकता है कि भाई ये जो सैलरी में रिडक्शन होता है इसका क्या बेनिफिट है, क्या ये फाइनेंशियल रिसोर्सेज को सप्लीमेंट करता है, क्या इसके सप्लीमेंट करने से जितना बड़ा क्राइसिस है वो रिजोल्व हो सकता है। तो इस तरीके के क्वेश्चंस बनते हैं। अब हम बात करते हैं, हमने शुरू में ही कहा कि दो ऑर्डिनेंस लाए गए, टू ऑर्डिनेंस प्रोमलगेट किए गए। किसके थ्रू प्रोमलगेट किए गए? प्रेसिडेंट के थ्रू प्रोमलगेट किए गए। आर्टिकल 123 के अंडर प्रेसिडेंट को यह पावर मिलती है कि जब पार्लियामेंट का कोई एक हाउस या दोनों हाउस सेशन में ना हो और इस तरीके की सर्कमस्टांसेस एग्जिस्ट करें जहां लॉ बनाना नेसेसरी हो, तब प्रेसिडेंट ऑर्डिनेंस पास कर सकते हैं। ऑर्डिनेंस का उतना ही वेटेज होता है जितना पार्लियामेंट के थ्रू बनाए गए किसी लॉ का होता है। लेकिन इस ऑर्डिनेंस की जो टाइम ड्यूरेशन है, जो इसका टाइम पीरियड है, वो लिमिटेड होता है। कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग ऑर्डिनेंस को हाउस जब भी पार्लियामेंट रीअसेंबल होगा, यानी कि जब भी हाउस रीअसेंबल होंगे उस समय ऑर्डिनेंस को एक बिल के फॉर्म में ला करके पास कराना होगा और पार्लियामेंट के रीअसेंबली के विद इन सिक्स वीक ये ऑर्डिनेंस पास हो जाना चाहिए। ध्यान से समझते हैं, प्रेसिडेंट ने एक ऑर्डिनेंस पास कर दिया, ये ऑर्डिनेंस टेम्परेरी होता है। कैसा होता है? टेम्परेरी। अगर इसको इंप्लीमेंट करना है, इसको एक लॉ बनाना है, तो क्या करना होगा, इस ऑर्डिनेंस को रिप्लेस करते हुए एक बिल आएगा और ये बिल पार्लियामेंट के थ्रू पास कराना होगा। किसके थ्रू पास कराना होगा? पार्लियामेंट के थ्रू पास कराना होगा। जैसे ही हाउस रीअसेंबल होते हैं, सेशन दोबारा से स्टार्ट होता है, तब इस बिल को पास कराना होगा। और कितने टाइम ड्यूरेशन में कराना होगा? सिक्स वीक्स में पास कराना होगा। और पार्लियामेंट के दो सेशंस के बीच में मैक्सिमम गैप हो सकता है सिक्स मंथ्स का। सपोज करें पार्लियामेंट का एक सेशन यहां खत्म हुआ और इसके बाद दूसरा सेशन यहां स्टार्ट होता है, तो मैक्सिमम जो इनके बीच में गैप है वो सिक्स मंथ्स का हो सकता है। तो किसी भी ऑर्डिनेंस की मैक्सिमम लाइफ होती है सिक्स मंथ सिक्स वीक। कितनी लाइफ होती है एक ऑर्डिनेंस की मैक्सिमम? Six months six week. तो यहां हमने इतना समझ लिया कि किसी भी ऑर्डिनेंस को अगर परमानेंट लॉ बनाना है तो पार्लियामेंट से उसको पास कराना पड़ेगा। तो यहां दो ऑर्डिनेंस पास हुए तो उनको हमने पार्लियामेंट से पास कराना होगा। तो इसीलिए salaries allowances of ministers amendment bill 2020, ध्यान देना ये था ऑर्डिनेंस, अब इसको क्या बना दिया? बिल। बिल बना करके कहां इंट्रोड्यूस किया गया? पार्लियामेंट में। पार्लियामेंट के किसी भी हाउस में आप इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। इसको इंट्रोड्यूस किया गया राज्यसभा में। कहां इंट्रोड्यूस किया गया? राज्यसभा में। डेट क्या थी? सितंबर 14 2020। क्या डेट थी? सितंबर 14 2020। इस डेट में कहां इंट्रोड्यूस किया गया? राज्यसभा में इंट्रोड्यूस किया गया। राज्यसभा से 18 सितंबर में ये पास हो गया। लोकसभा से 20 सितंबर में पास हो गया। प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद ने अपनी एसेंट सितंबर 23 में दे दी और ये बिल क्या बन गया? एक्ट बन गया। Salaries and allowances of ministers amendment bill 2020 pass हो गया और इसने जो 1952 वाला एक्ट था उसके अंदर अमेंडमेंट कर दिया और सैलरी अलाउंसेस रिड्यूस कर दिए। इसी तरह से salary allowances and pensions of members of parliament ordinance 2020, ये यहां पे गलत हो गया, यहां पे आप करेंगे बिल। ये बिल कहां इंट्रोड्यूस किया गया? लोकसभा में इंट्रोड्यूस किया गया सितंबर 14, लोकसभा से पास हुआ सितंबर 15, राज्यसभा से पास हुआ सितंबर 18, प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद की असेंट मिली सितंबर 24 और इस बिल के पास होने के बाद salary allowances and pensions of member of parliament act 1954 के अंदर अमेंडमेंट हो गए और मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट की जो सैलरी थी वो रिड्यूस कर दी गई। कितनी रिड्यूस की गई? थर्टी परसेंट रिड्यूस कर दी गई। तो इस वीडियो लेक्चर में हम लोगों ने इन दोनों ऑर्डिनेंस के ऑब्जेक्टिव्स देख लिए, प्रेसिडेंट की ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर को देखा, तीसरा ये भी हमने देखा कि ऑर्डिनेंस एक टेम्परेरी लॉ है और उस टेम्परेरी लॉ को अगर आपने परमानेंट करना है तो पार्लियामेंट से आपको पास कराना होगा, तभी उसके जो प्रोविजंस हैं, जो उसके इफेक्ट हैं, वो परमानेंट हो पाएंगे।